नमस्का दोस्तों मैं आकाश आपका सुवागत है दिक्साटी सेंटे यूटीब चानल पर देखो थोरा सा कल टाइम नहीं मिल परा उसलिए कुछ अपडेट नहीं दे पाया लेकिन मेरा फर्स बनता है आपको सभी अपडेट दे दूए कोई भी एक्जाम रेलेटेट तो 11-1-2018, it was stated in the opposite write-up that candidate को declared qualified in tire 1 exam are eligible जो है वो eligible है paper tire 2 and tire 3 examination के लिए तो है लेकिन यहाँ पर और एक चीज़ बताया जा रहा है आपका scheme of examination para 9 में जो notice of the examination आया था उसमें the merit will be prepared on overall performance of tire 1, tire 2, however the candidate will need to qualify all the tires यह तो हम लोग को पता ही है sectional cut-off भी नहीं होगा यह फिर से बता दिया गय है थोड़ा कुछ changes करके ठीक है और according it is clarified that only those kind who qualified tire 2 of the CGL 2021 will be called for appearing tire 3 के लिए बुला जाएगा वो obviously हो ही होता है therefore the opposite write-up of the result of tire 1 may be treated as amended तो उसको थोड़ा changes कर दिया गया अब बताया जाए रहा थेको result कब होगा तो result हम लोग का जो आएगा वो 8th of June को आ जाएगा और सबसे और इन बात होता है exam कव होगा तो यह exam जो होगा आपको पूरा एक महिना का time दिया जा रहा है मतलब July 8th of July को हो जाएगा तो आपको पूरा time मिल जाएगा तो guys आप ज़रूर अच्छा से preparation करो मैंने strategy बना के दिया है आपको जरूर देख लो ASIS की बहुत सारे topics है जरूर मैं मैं regular business में ASIS की topic कर रहा हूं आप मुझे suggest भी कर सकते हो कौन सा topic आपको और शाहिए additionally मैं उसके ओपर जरूर वीडियो बना दूंगा ठीक है तो चलो thank you guys for मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तिल दिन बाबाई अच्छा लगए तो जरूर लाइक और शेयर कर देना